एलोसी पुंच सेक्टर में फिर से तनाव बढ़ गया है आपको बता दे कि एलोसी पुंच सेक्टर में पाकिस्तान ने गुरुवार और शुक्रवार की रात को फाइरिंग की है जवाबी कारवाई में भारतिय सेना ने पाक के पांच सैनिक मार गिराए है आपको बता दे कि पाकिस्तान की तरफ से नियंत्रन रेखा पर जबरदस फायरिंग की जा रही है। गुरुवार्दो पहर शुरू हुआ सिलसिला शुक्रवार सुबह तक जारी था। भारतिय सेना ने पाकिस्तान की इस हरकत का करारा जवाब दिया है। जवाबी कारवाई में पाकिस्तान के पांच सैनिक मारे गए उसके तीन सैनिक घायल भी हुए है सुत्रों के मताबिक पाकिस्तान की तरफ से गुरुवार दो पहर बाद शुरू हुई फाइरिंग शुक्रवार तड़के तक जारी थी इस दोरान भारी हथियारों और मोटार का भी इस्तमाल किया गया भारतिय सेना ने भी जवाबी कारवाई की इसमें पाकिस्तान के पांच सैनिक मारे गए बताय जा रहा है कि पाकिस्तान ने अचानक फाइरिंग की है पाक सिविलियन इलाकों को टारगेट करना चाता है मानकोट सेक्टर में सबसे ज़्यादा फाइरिंग हुई कुछ सिविलियन प्रॉपर्टी को भी नुकसान पहुचा है दोनों देशों के बीच 1999 में सीज फायर वायलेशन को लेकर समझोता हुआ था पाकिस्तान लगातार इस संघर्ष विराम समझोते का उलंगन कर रहा है इस साल अब तक उसने 3200 बार सीज फायर वायलेशन किया इसमें 30 नागरिक मारे गए जबकि 100 से जादा घायल हुए गुरुवार से शुक्रवार को हुई भारत की जवाबी कारेवाई में पांक के पाथ सेनिक धेर हो गए हुआ है झाल झाल ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घंडे वाल at JBD Banquets Enterprise